जय श्री राम। बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Manas jyotish gyan में। मैं हूं आपके साथ Acharya Raj Mishra, लेकर के हाजिर हूं आपके लिए फरवरी महीने का जो पूरा विश्लेषण है। फरवरी महीना किस प्रकार रहेगा, क्या प्लानिंग करना चाहिए, किस प्रकार का रिजल्ट आपके लिए होगा इस महीने में, उन सभी चीज़ों की जो जानकारी है वो आप तक पहुंचाने का मेरा प्रयास है। और मुझे उम्मीद है कि मेरी मेरे द्वारा प्रदान की गई जानकारी आपके भविष्य को उज्जवल बनाने वाली होगी, आपके फ्यूचर प्लानिंग में आपके लिए बहुत सहायता करने वाली होगी। तो आइए बात करते हैं हमारे जो राशि मकर के जातक हैं, फरवरी माह उनके लिए किस प्रकार का रहने वाला है। देखिए, आपकी राशि में इस बार चार ग्रहों का जो संयोग है, सूर्य, शनि, शुक्र, बृहस्पति, ये चार ग्रही जो संयोग है, खास करके सूर्य शनि का जो संयोग है वो पिता पुत्र के आपसी रिश्तों के लिए बहुत बेहतर नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। यानी पिता पुत्र के आपसी संबंधों में समस्याएं उत्पन्न होंगी। कोई प्रॉपर्टी विवाद इत्यादि है, कोई बंटवारा इत्यादि यदि है तो अवॉइड करेंगे तारीख पंद्रह तक। तारीख पंद्रह से पहले यदि पैतृक संपत्ति को लेकर के बंटवारा इत्यादि आप करेंगे तो ऐसे कंडीशन में उसमें विवाद होगा ही होगा, उसमें दिक्कतें आपकी पैदा होंगी ही होंगी। तो उसमें हमें खास सावधानी रखने की आवश्यकता है। अगर जरूरी भी है कि बंटवारा नहीं करना ही पड़ रहा है तो ऐसे कंडीशन में जिस दिन ये कार्य करना हो उस दिन काली उड़द का दान करके जरूर चलें, ताकि आपको नुकसान का सामना ना करना पड़े। दशमेश जो शुक्र है उनका जाकर के लग्न में गोचर करना ये दिखा रहा है कि इस पूरे महीने में जो आपका एक माइंडसेट होगा वो पूरे काम को लेकर के बना रहेगा। मेरा काम, मेरा काम, मेरा काम, मुझे नौकरी पर ध्यान देना है, मुझे अपने बिजनेस पर ध्यान देना है, मुझे ये करना है। यानी परिवार की तरफ से आपका दिमाग हट करके अपने कार्य पर ही आप बहुत ज़्यादा फोकस करेंगे। लेकिन ये भी बहुत अच्छी बात नहीं होती, ध्यान रखिए। हमारा जीवन का जिस प्रकार एक कार के चार पहिए होते हैं, उसी प्रकार हमारी लाइफ के पार्ट हैं। काम हमारा एक पहिया है, फैमिली की लाइफ हमारा दूसरा पहिया है, हमारा स्वास्थ्य इत्यादि जो है वो हमारा तीसरा पहिया है, और जो हमारा एक सर्कल है, फ्रेंड सर्कल चाहे रिलेटिव्स हैं, ये चौथा पहिया। अगर इनमें से एक पर भी हम फोकस नहीं करते हैं तो हमारी लाइफ डिस्टर्ब हो जाती है। जिस प्रकार कार की एक टायर पंचर होने पर आप गाड़ी को स्मूथली नहीं चला सकते हैं, उसी प्रकार जीवन में अगर एक पार्ट भी आप छोड़ते हैं तो ऐसे कंडीशन में डिस्टर्बेंस आ जाएगी। थोड़े समय के लिए हैप्पीनेस हो सकती है, लेकिन बाद में आपकी लाइफ में डिस्टर्बेंस जरूर होगी। तो हमें परिवार पर भी फोकस करके रखना है। इस महीने पूरा काम काम को लेकर के आप चिंतित रहेंगे, लेकिन मेरी अगर राय माने तो परिवार पर भी फोकस करने की आवश्यकता है।
शादी आपकी नहीं हो रही है और चाहते हैं कि मैरिज हो जाए, उसके लिए मैंने बहुत अभिभावक देखा जो बहुत परेशान होते हैं। तो इस माह अगर मैरिज के लिए आप प्रयास करेंगे तो निश्चित रूप से आपको एक अच्छी सफलता प्राप्त होगी। क्या करना होगा कि शादी जल्दी हो जाए? तो जो भी रजिस्ट्रेशन इत्यादि कराना है, किसी से बातचीत करनी है, वो सब आप कर सकते हैं। दूसरा, शुक्रवार के दिन कपूर का दान आपको जरूर करना चाहिए। कपूर का दान करेंगे तो ऐसे कंडीशन में आपको बहुत अच्छा जो रिजल्ट है वो प्राप्त होने वाला है। किसी भी इंपॉर्टेंट काम पर इस महीने अगर जा रहे हैं या जा रही हैं, पिता को प्रणाम करके जाना आपके लिए लाभप्रद होगा। पिता को प्रणाम करके जाएंगे तो ऐसे कंडीशन में निश्चित रूप से अच्छे फल की प्राप्ति होगी। अच्छा, संतान को लेकर के बहुत सारे लोग, बहुत सारे ऐसे नौदंपति हैं जिनको संतान नहीं प्राप्त हो रही है और उनको मेडिकल ट्रीटमेंट लेना है या आईवीएफ इत्यादि का सहारा लेना है या नेचुरल उससे संतान की का प्रयास करना है। मुझे लगता है मेडिकल ट्रीटमेंट इत्यादि इस महीने अवॉइड करना चाहिए क्योंकि उसका बहुत लाभ प्राप्त होगा नहीं। आईवीएफ का सहारा भी अगर लेना चाहते हैं तो इस माह मुझे लगता है उसको मत लीजिए। इस महीने जो आप आईवीएफ इत्यादि का भी सहारा लेंगे तो आपके लिए बहुत फायदेमंद नहीं होगा। इस माह नीला रंग आपके लिए बड़ा शुभ रहने वाला है। नीले रंग का प्रयोग करेंगे आपको लाभ की प्राप्ति होगी। शनिवार को तिल मिश्रित कच्चा दूध भगवान शिव को अर्पण करने से आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। ओम नमः शिवाय मंत्र का यदि पाँच मिनट रोज जप करेंगे तो आपके लिए अच्छे रिजल्ट प्रदान करने वाले होंगे। यदि कोई और इन्फॉर्मेशन आपको प्राप्त करनी है, संस्था का नंबर आपके सामने है, आप प्लीज़ कॉल कर सकते हैं। आपकी अपनी संस्था है, अपने विषय में कोई भी जानकारी प्राप्त करना है तो आप कर सकते हैं। कोई रत्न प्राप्त करना है, रुद्राक्ष इत्यादि प्राप्त करना है तो भी संस्था से आप प्राप्त कर सकते हैं। आज अपनी वाणी को यहीं विराम दूंगा, फिर एक नए कार्यक्रम के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा। जय श्री राम।